लखिया ठीक रंग से खिली भी न थी कि मुरझा गई। उसे क्या पता था कि दो साल पहले जिसने अग्नि को साक्षी मानकर जिंदगी भर साथ निभाने का वादा किया था, वह इतनी जल्दी साथ छोड़ देगा। शादी के बाद लखिया कितनी खुश थी। उसका पति कलुआ उसे जीजान से प्यार करता था। वह उसे खुश रखने की पूरी कोशिश करता। वह खुद तो दिनभर हाड़तोड़ मेहनत करता था, लेकिन लखिया पर खरोंच भी नहीं आने देता था। महल्ले वाले लखिया की एक झलक पाने को तरसते थे, पर लखिया की यह खुशी ज्यादा टिक न सकी। कलुआ खेत में काम कर रहा था, वही उसे जहरीले सांप ने काट लिया, जिससे उसकी मौत हो गई। बेचारी लखिया विधवा की जिंदगी जीने को मजबूर हो गई, क्योंकि कलुआ तोहफे के रूप में अपना एक वारिस छोड़ गया था। किसी तरह कर्ज लेकर लखिया ने पति का अंतिम संस्कार तो कर दिया, लेकिन कर्ज चुकाने की बात सोचकर वह सिहर उठती थी। उसे भूख की तड़प का भी एहसास होने लगा था। जब भूख से बिलखते बच्चे के रोने की आवाज़ लखिया के कानों से टकराती तो उसके सीने में हुक सी उठती। पर वह करती भी तो क्या करती। जिस लखिया की एक झलक देखने के लिए महल्ले वाले तरसते थे, वही लखिया अब मजदूरों के झुंड में काम करने लगी थी। गांव के मनचले लड़के छीनटाक्षी भी करते थे, लेकिन उनकी अनदेखी कर लखिया अपने को कोस कर चुप रह जाती थी। एक दिन गांव के सरपंच ने कहा, बेटी लखिया, बीडीओ दफ्तर से कलुआ के मरने पर तुम्हें दस हजार रुपये मिलेंगे। मैंने सारा काम करा दिया है, तुम कल BIDEO SAHAB से मिल लेना। अगले दिन लखिया ने बीडीओ दफ्तर जाकर BIDEO SAHAB को अपना सारा दुखड़ा सुना डाला। BIDEO SAHAB ने पहले तो लखिया को ऊपर से नीचे तक घूरा, उसके बाद अपनापन दिखाते हुए उन्होंने खुद ही फार्म भरा। उस पर लखिया के अंगूठे का निशान लगवाया और एक हफ्ते बाद दोबारा मिलने को कहा। लखिया बहुत खुश थी और मन ही मन सरपंच और BIDEO SAHAB को धन्यवाद दे रही थी। एक हफ्ते बाद लखिया फिर बीडीओ दफ्तर पहुंच गई। BIDEO SAHAB ने लखिया को अदब से कुर्सी पर बैठने को कहा। लखिया ने शर्माते हुए कहा, नहीं साहब, मैं कुर्सी पर नहीं बैठूंगी, ऐसे ही ठीक हूँ। BIDEO SAHAB ने लखिया का हाथ पकड़कर कुर्सी पर बैठाते हुए कहा, तुम्हें मालूम नहीं है कि अब सामाजिक न्याय की सरकार चल रही है। अब केवल गरीब ही कुर्सी पर बैठेंगे। मेरी तरफ देखो न, मैं भी तुम्हारी तरह गरीब ही हूँ। कुर्सी पर बैठी लखिया के चेहरे पर चमक थी। वह यह सोच रही थी कि आज उसे रुपए मिल जाएंगे। उधर BIDEO SAHAB काम में उलझे होने का नाटक करते हुए तिरछी नजरों से लखिया का गहा हुआ बदन देखकर मन ही मन खुश हो रहे थे। तकरीबन एक घंटे बाद BIDEO SAHAB बोले, तुम्हारा सब काम हो गया है।
बैंक से चेक भी आ गया है, लेकिन यहाँ का विधायक एक नंबर का घूसखोर है। वह कमीशन मांग रहा था। तुम चिंता मत करो, मैं कल तुम्हारे घर आऊंगा और वहीं पर अकेले में रुपए दे दूंगा। लखिया थोड़ी नाउमीद तो जरूर हुई, फिर भी बोली, ठीक है साहब, कल जरूर आइएगा। इतना कहकर लखिया मुस्कराते हुए बाहर निकल गई। आज लखिया ने अपने घर की अच्छी तरह से साफ सफाई कर रखी थी। अपने टूटे फूटे कमरे को भी सलीके से सजा रखा था। वह सोच रही थी कि इतने बड़े हाकिम आज उसके घर आने वाले हैं, इसलिए चाय नाश्ते का भी इंतजाम करना जरूरी है। ठंड का मौसम था। लोग खेतों में काम कर रहे थे। चारों तरफ सन्नाटा था। BIDEO SAHAB दोपहर ठीक बारह बजे लखिया के घर पहुंच गए। लखिया ने बड़े अदब से BIDEO SAHAB को बैठाया। आज उसने साफ सुथरे कपड़े पहन रखे थे, जिससे वह काफी खूबसूरत लग रही थी। आप बैठिए साहब, मैं अभी चाय बना कर लाती हूँ, लखिया ने मुस्कराते हुए कहा। अरे नहीं, चाय की कोई जरूरत नहीं है, मैं अभी खाना खाकर आ रहा हूँ, BIDEO SAHAB ने कहा। मना करने के बावजूद लखिया चाय बनाने अंदर चली गई। उधर लखिया को देखते ही BIDEO SAHAB अपने होशोहवास खो बैठे थे। अब वे इसी ताक में थे कि कब लखिया को अपनी बाहों में समेट लें। तभी उन्होंने उठकर कमरे का दरवाजा बंद कर दिया। जल्दी ही लखिया चाय लेकर आ गई, लेकिन BIDEO SAHAB ने चाय का प्याला लेकर मेज पर रख दिया और लखिया को अपनी बाहों में ऐसे जकड़ा की लाख कोशिशों के बावजूद वह उनकी पकड़ से छूट न सकी। BIDEO SAHAB ने प्यार से उसके बाल सहलाते हुए कहा, देख लखिया, अगर इनकार करेगी तो बदनामी तेरी ही होगी। लोग यही कहेंगे कि लखिया ने विधवा होने का नाजायज फायदा उठाने के लिए BIDEO SAHAB को फंसाया है। अगर चुप रही तो तुझे रानी बना दूंगा। लेकिन लखिया बिफर गई और BIDEO SAHAB के चंगुल से छूटते हुए बोली, तुम अपने आप को समझते क्या हो? मैं दस हजार रुपए में बिक जाऊंगी। इससे तो अच्छा है कि मैं भीख मांग कर कलुआ की विधवा कहलाना पसंद करूंगी, लेकिन रानी बनकर तुम्हारी रचैल नहीं बनूंगी। लखिया के इस रूखे बर्ताव से BIDEO SAHAB का सारा नशा काफूर हो गया। उन्होंने सोचा भी न था कि लखिया इतना हंगामा खड़ा करेगी। अब वे हाथ जोड़कर लखिया से चुप होने की प्रार्थना करने लगे। लखिया चिल्ला चिल्ला कर कहने लगी, तुम जल्दी यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो मैं शोर मचाकर पूरे गांव वालों को इकट्ठा कर लूंगी। घबराए BIDEO SAHAB ने वहां से भागने में ही अपनी भलाई समझी।